हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू आर्बी गूड आइडियाज, ये वीडियो उन सभी क्लास 12 स्टुडेंट्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टन्ट है, जो 2020 में CBSE का बोर्ड एक्जाम देने जा रहे हैं, इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि बालोजी के एक्जाम में किस लेशन से कितने मार्स के क्वेश्चन्स आएंगे, इस ब्लूप्रिंट को मैंने पिछले 10 साल के क्वेश्चन्स और CBSE दुवारा प्रोवाइड़ पीरियड्स को स्टडी करके बनाया है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है, इस लिए इस वीडियो क को इसकिप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा, सो लेट्स स्टार्ट, इस वीडियो लेक्चर में बता रहा हूं कि आपको हर लेशन से कितने मार्स के क्वेश्चन्स बायलोजी एक्जाम में 2020 में आएंगे, तो आईए ध्यान से देखते हैं, CBSE क्लास 12 की बायलोजी में आपको टोटल 16 लेसंस हैं, जो 5 यूनिट्स में बटे हुए हैं, पहला यूनिट है reproduction, इसमें total 4 लेसंस हैं, इस यूनिट का पहला लेसं reproduction in organisms हैं, जिससे आपको 3 मार्स के questions आएंगे, sexual reproduction in flowering plants, इस यूनिट का सबसे important chapter हैं, इस chapter से 5 मार्स के questions आपके एक्जाम में आएंगे, तीसरा lesson human reproduction है जिससे four marks के सवाल आएंगे reproductive health इस unit का last lesson है जिससे two marks के questions आएंगे यहाँ पर एक बात बताना जरूरी है कि lesson two से lesson four में एक mark का exchange हो सकता है तब ऐसे में lesson two से four marks के questions और lesson four से three marks के questions आएंगे पिछले कुछ exam में ऐसा हुआ है और आप सब यह जानते ही है कि ऐसा होता है अब देखते हैं unit two को दूसरा unit है genetics and evolution यह unit आपको थोड़ा बोरी लगता होगा इस unit में तीन lessons है principles of inheritance and variation इस unit का सबसे important chapter है इस chapter से board exam में eight marks के questions आएंगे molecular basis of inheritance से four marks के questions आएंगे जबकि evolution के lessons से six marks के questions आएंगे आप समझ गया होंगे कि थोड़ा कम interesting होने के बाद भी यह unit class 12 bio का main unit है biology की जान है इसलिए इन तीनों lessons पर पूरा ध्यान दीजिएगा और neglect मत कीजिएगा biology and human welfare तीसरा unit है इस unit में भी तीन ही lessons है human health and diseases इस unit का सबसे important और class 12 biology का दूसरा most important chapter मार्स के basis पे human health and diseases से seven marks के questions आएंगे strategies for enhancement in food production से सिर्फ तीन number के questions आएंगे microbes in human welfare से four marks के questions आएंगे अब चलते हैं चौती unit में biotechnology and its appliances class 12 bio का चौता और सबसे छोटा unit है इसमें only two lessons है biotechnology principles and processes से four marks का question आएगा biotechnology and its applications इस unit का सबसे important lesson है जिससे exam में six marks के questions आएंगे आपकी biology का last unit है ecology and environment इस unit में भी चार lessons है इस unit का relation human beings and nature से है organisms and population से two marks के questions आएंगे जबकि ecosystem से आपको चार number का questions आएगा biodiversity and its conservation से three marks के questions आएंगे biology का last lesson है environmental issues यह lesson इस unit का most important lesson है जिससे five marks के questions आएंगे यहां पर भी एक बात पर आप ध्यान दें कि environmental issues से organisms and populations में एक mark को shift होने के पूरे हैं अगर ऐसा हुआ तो organisms and population से three marks के questions और environmental issues से four marks के questions आएंगे तो दोस्तों यह थी आपके class 12 biology के board exam 2020 की blueprint आपने इसे देखा और सही से समझा होगा यह blueprint 90% authentic है क्योंकि हर साल कुछ fluctuations होते हैं और इस साल भी 10% का fluctuation हो सकता है बाकी कहीं पर किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है आप आराम से इस basis पर तैयारी कीजिए वीडियो देखने का thanks वीडियो पसंद आई हो तो like कर दीजिए और अपने circle में और classmates को share कर दीजिए नए है तो चैनल को फटाफट subscribe कर दीजिए ताकि आपके लिए useful वीडियो आप स से मिशना हो और अगर आप पहले ही चैनल को subscribe कर चुके हैं तो आपके लिए मैं thank you बोलता हूं take care and goodbye